नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का एजुकेशन के सिक्स में। अब देखिए, अगर यहाँ पे हम सवाल उठाएंगे कि इतनी जल्दी आखिर पीईटी के एग्जामिनेशन डेट कैसे आ गए, तो सरकार कहेगी कि देर होता है तो देर कहते हो और जल्दी होता है तो जल्दी कह देते हो। यही कहेगी सरकार यहाँ पे, बिल्कुल कहेगी। लेकिन आखिर इस एग्ज़ाम में जल्दबाजी क्यों? इससे पहले एग्ज़ाम लिया गया है आपका बिहार दरोगा का, उसका क्यों नहीं, उसमें क्यों देरी हो रही है? एस टी ई टी का एग्ज़ाम हुआ, उसको रद्द कर दिया आप लोगों ने, धांधली वहाँ नहीं हुई है क्या? ये धांधली से निकल जाए, कहीं ना कहीं ये फंस जाए, इसलिए इसका यहाँ पे आउटपुट दिया जा रहा फटाफट यहाँ पे। तो अच्छी बात है, आप अगर यही काम पूरे चार साल में किए होते तो पाँचवें साल में आपको इतना हड़बड़ाना नहीं पड़ता, और जितने अच्छे सिलेक्शन छात्र हो जाते हैं वो आप यहाँ पे शायद ही जो कि मेरिट वाले स्टूडेंट होंगे उनका हो पाएगा। मेरिट वाले कहने का मतलब है कि ये जल्दबाजी सिर्फ डिमेरिट वालों के लिए किया जा रहा है, जो हो सकता है कि धांधली के बदौलत यहाँ पे अंदर घुस चुके होंगे और उनके उनका ही यहाँ पे हो रहा है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के ऐसे रिजल्ट हम लोगों ने देखे हैं यहाँ पे रिटन टेस्ट का कि क्वेश्चन करके आए थे अस्सी, आया है उसमें बहुत कम, मतलब फेल हो गए हैं वो, नंबर तो नहीं बताया गया। सबसे बड़ा मूर्खता तो सरकार का यही है कि आप कट ऑफ नहीं बताते हैं, ना ही नंबर बताते हैं कि कितना आया है, ताकि लोगों को समझ में तो आए कि हम इतने सही किए थे और इतना ही नंबर दिया, दिया गया है। और इस पर अगर लोग आरटीआई करने जाएँ तो लोग आरटीआई भी करने के ऊपर अगर आप करने जाते तो कोई इसका फ़ायदा होता नहीं है, सरकार का कोई पक्ष इस पर एक्शन नहीं लेता है। चलिए खैर, यहाँ पे बातें करते हैं इस वैकेंसी को लेकर। अब पीईटी का डेट अनाउंस कर दिया गया दोस्तों, आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे जैसे ही देख सकते हैं, ये थोड़ी देर पहले अपडेट किया गया है और ये नीचे लिंक दिया गया है, ये जो है ना ये एडवर्टाइजमेंट है इसका, ठीक है। इसको पढ़ लीजिएगा पहले अच्छे से, आपको सारा डिटेल यहाँ पे पता चलेगा कि कब से कब तक है। मैंने इसको डाउनलोड कर रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। केंद्रीय चयन परिषद भर्ती को लेकर यहाँ पे 2019 में पुलिस भर्ती के लिए ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी पदों की वैकेंसी निकाली गई थी, जिसका 4 अक्टूबर 2019 को प्रकाशित किया गया था। उसके बाद 8 मार्च और 12 जनवरी दो दिन एग्जाम लिए गए हैं, इसका लिखित परीक्षा का डेट दे दिया गया। रिजल्ट दिया गया पंद्रह यहाँ पे 8 जून को, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया थोड़ी देर पहले। और पीईटी का डेट दिया गया है 15 जुलाई से। तो आपको शहीद राजेंद्र नगर सिंह राजकीय उच्च विद्यालय हाईकोर्ट गर्दनीबाग जाना होगा, वहाँ पे शारीरिक दक्ष योग्यता को दर्ज यहाँ पे अपना प्रूफ करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, पीईटी हेतु आपको प्रवेश पत्र 21 जून से, यानी कि आज से या कल से आपको डाउनलोड हो सकेंगे। ये सीएसबीसी का ऑफिशियल वेबसाइट दिया गया है। bihar Police के टैब पे जाएंगे आप, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। मैंने आपको दिखला दिया अभी जहाँ से आपको डाउनलोड करना है। जी हाँ, आप वहाँ से जाके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत ही आसानी से डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे दिया गया है कि तेरह जुलाई से लेकर चौदह जुलाई को केंद्र चयन परिषद के द्वारा हार्डिंग रोड में ही आपको ये एक ऑफिस है, जहाँ पे अगर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होता है या कोई दिक्कत होता है तो आप अपना डुप्लीकेट ई आई कार्ड जो है वो बनवा सकते हैं, एडमिट कार्ड बनवा सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। और सुबह के दस से शाम की पाँच बजे के बीच ही ये ऑफिस खुला रहेगा, तो आप जाके अपना बनवा सकते हैं।
चयनित अभ्यर्थी की शारीरिक दक्षता की बात करें यहाँ पे तो तिथि, समय, स्थान वो सारे एडमिट कार्ड पे आपको दर्शाएंगे। तो जिन्होंने अभी जो भाई मतलब एडमिट कार्ड निकालेंगे अपना, वो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि आपको कब बुलाया गया है, ये डेट मेंशन जरूर कीजिएगा हम लोग को यहाँ पे नीचे। शारीरिक दक्षता की बात करें दोस्तों यहाँ पे कि प्रत्येक अभ्यर्थी को सम्मिलित होने का अनिवार्य है यहाँ पे, अन्य अन्यथा वे अयोग्य माने जाएंगे, उन्हें दूसरा अवसर भी नहीं दिया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान ही अभ्यर्थी जो दस्तावेज की जांच की जाएगी, इसके लिए कोई दूसरा अवसर भी नहीं दिया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा, इसलिए अपना सारा डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे आप लोग, ठीक है। जो भी शारीरिक दक्षता के लिए यहाँ पे निर्देश दिए गए थे, मैंने आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी दिखलाया था जिसमें कि आपको बताया गया था, लेकिन डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लेके जाने हैं। सबसे पहली चीज़ तो आपको फोटोग्राफ लेना होगा, पहचान पत्र, आपका आधार कार्ड होना चाहिए या मतदाता पहचान पत्र होना चाहिए या ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए आपके पास, जो कि इस एग्ज़ाम के लिए आपसे मांगा गया है। इंटरमीडिएट के समक्ष या फिर इंटरमीडिएट का रिजल्ट होगा आपका, वो लेकर जाना है आपको ओरिजिनल, और टेंथ का भी मार्कशीट लेकर जाइएगा जो कि आपको डेट ऑफ बर्थ प्रूफ कराएगा। यहाँ पे अगर कुछ गड़बड़ होता है तो आपको वहीं से बाहर कर दिया जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही, दौड़ भी नहीं देने दिया जाएगा। जो छात्र यहाँ पे क्रीमी लेयर या ओबीसी वगैरह में आते हैं वो अपना सर्टिफिकेट बनवा लेंगे, एससी एसटी वाले भी अपना सर्टिफिकेट बनवा लेंगे, ईडब्ल्यूएस वाले भी अपना सर्टिफिकेट अगर है उनका तो वही ले जाना है, ठीक है, बनवाना नहीं है मतलब लेके जाना है अगर बना हुआ है तो, ठीक है। पोता पोती हैं अगर सेन, स्वतंत्रता सेनानी की अगर आप लोग, तो उनका एक सर्टिफिकेट बनता है, वो भी अपना लेकर जाइएगा। सारे ये डॉक्यूमेंट्स मांगे जाए हैं वहाँ पे। दोस्तों जो विद्यार्थी जो है यहाँ पे दो दो हज़ार उन्नीस का विरुद्ध आवेदन किया था और 2018 के साथ में भी उसने आवेदन किया था, उसके आधार पर उनकी आयु में छूट दी गई थी जब आप फॉर्म भरे थे, तो उसके लेकर भी अपडेट दिया गया है, ठीक है। तो उसके लिए आपको स्व अभिप्रमाणित प्रस्तुत करना पड़ेगा, यानी कि आपको बताना पड़ेगा कि आपने 2018 वाले कैंडिडेट हैं और यहाँ पे आपको छूट मिली है। जिन अभ्यर्थियों में कोरोना संक्रमण के लक्षण पाए जाएंगे उन्हें शारीरिक दक्षता के भाग नहीं लेने की अनुमति दी जाएगी। तो थोड़ा सा फिट रहिए भाई, अभी इम्यूनिटी पावर बना के रखिए, एक महीने दम भर दौड़िए, खाइए पीजिए, दम भर की कोरोना अपने आप निकल जाए अंदर से। कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए अभ्यर्थी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे और आवश्यकता अनुसार अपने साथ में किसी भी किसी को ना लाएंगे, हमेशा मास्क पहने रहेंगे और हैंड सैनिटाइजर भी रखेंगे अपने पास, और खाद्य पदार्थ के साथ साथ जल भी लाएंगे, वो अपना खुद जल अपने साथ ही रखेंगे और पिएंगे, किसी को दूसरे को ना देंगे। सभी योग्य अभ्यर्थियों को विज्ञापन संख्या यहाँ वर्णित किया गया है और सारे प्रावधान यहाँ पे दिए गए हैं जिसको अनिवार्य है पालन करना आपको, ठीक है। किसी भी विवाद में अध्यक्ष केंद्रीय चयन परिषद निर्णय ले सकता है, इस वैकेंसी को रद्द कर सकता है या फिर इस वैकेंसी को डेट एक्सटेंड भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, लेकिन उनके ध्यान में रहिएगा तो सही से होगा सब कुछ। किसी प्रेस में मुद्रण और टाइपोग्राफिकल अशुद्धियाँ अगर पाई गई तो आपको उत्तरदायी माना जाएगा भाई। दलालों से सावधान रहें, दलाल तो यहाँ पे पता नहीं कौन बैठा हुआ है कि इतने सारे रिजल्ट दे दिए हैं और बहुत जो मामले हैं वो अभी तक सोशल मीडिया से बहुत उछल रहे हैं। फेसबुक पे अगर ट्विटर पे चले जाएंगे आप लोग तो शायद वहाँ पे सरकार की धज्जियाँ उड़ी हुई हैं, फिर भी सरकार शांत बैठी हुई है, क्योंकि हो सकता है अगर सरकार यहाँ पे कुछ एक्शन नहीं ले रही है तो इसका मतलब कि ज़रूर कहीं ना कहीं कुछ बात है। यहाँ पे सरकार को यहाँ पे ज़रूर एक्शन लेना चाहिए, ज़रूर इसकी सीबीआई जांच होनी चाहिए थी, ठीक है। इसका चाहे आपको बिहार दरोगा मेंस का भी अगर देखा जाए, प्रीलिम्स का भी देखा जाए तो सीबीआई जांच लेनी चाहिए थी सरकार को, लेकिन इतने सारे अभ्यर्थियों के आंदोलन के बाद भी सरकार चुप बैठी हुई है। इसकी मंशा शायद कोई नहीं जानता है, सरकार की भी मंशा कोई नहीं जानती है। हो सकता है कि सरकार के दिमाग में कुछ चल रहा हो, इसलिए आप लोग भी यहाँ पे ये सारे अवगत से आपको अपडेट किया है मैंने, तो आप लोग भी अपना थोड़ा सा दिमाग शांत रखिए और सोचिए कि क्या करना है आपको आने वाले समय में। क्या ऐसी ही सरकार आपको रेगुलर चाहिए जो कि कुछ नहीं बोल रही है, अपना करते जा रही है, या फिर सिर्फ आपका सोचने वाली? अगर मेरे तरफ से अगर बातें कही जाए तो ऐसी सरकार होनी चाहिए जो कि हर साल वैकेंसी थोड़ी थोड़ी निकाले और कम्प्लीटली पाँच साल में जितनी वैकेंसी उसको निकालनी चाहिए उतनी निकाले। ये एक बार में तेरह लाख लोगों को बुलाकर और बेवकूफ़ बनाने वाला काम सरकार ना करे, ऐसी सरकार हमें नहीं चाहिए। जी हाँ, तेरह लाख छात्रों ने आवेदन किए, जिसमें कि साढ़े दस लाख लोगों ने फॉर्म भरे और यहाँ पे ग्यारह हज़ार बारह हज़ार छात्रों का सिलेक्शन होगा। ये एक साथ ना करें, क्योंकि इसमें भगदड़ में बहुत सारे लोगों के जी हाँ जान के खतरे भी हुए हैं और बहुत लोगों के जान गए भी हैं। तो ये सारे अपडेट थे दोस्तों जो कि मैंने अपने इस वीडियो के माध्यम से आपको शेयर किए हैं। फिर भी आपको कैसा लगा वीडियो ये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Y T education channel join कीजिए जाके जल्दी से आप लोग, है ना। वहाँ पे कल से आपके लिए तीन वीडियो दिए जाएंगे, एक आपको आने वाले एग्जाम के Static GK, और बिहार से थोड़ा बाहर निकलिए, एसएससी का एग्जाम आया हुआ है, सीपीओ का, एसआई का, ठीक है। तो एसआई का फॉर्म भरिए, सब इंस्पेक्टर बनिए, है ना, और तैयारी में लग जाइए एकदम आज से ही। थोड़ा सा बिहार से बाहर के एग्जाम को देखिए, ध्यान दीजिए, जितनी आपकी तैयारी है ना, अगर आप सही में अच्छे कैंडिडेट हैं तो आपका कहीं ना कहीं सिलेक्शन होगा ही। एसएससी का वैकेंसी आया हुआ है, उस पर ध्यान दीजिए, फोकस कीजिए। सीएचएसएल का सी और सीजीएल का एकदम कंफर्म है कि ये एग्जाम होने वाले हैं इस बार, ठीक है, इसमें कोई दो मत नहीं है। इस बार जो डेट दिए गए हैं उस एग्जाम पे होगा, तो उस पर फोकस कीजिए थोड़ा सा, जरूर निकलेगा। फॉर्म आप लोगों ने भरा ही होगा, और नहीं भरा है तो थोड़ा सा तैयारी कर लीजिए, क्योंकि अभी वैकेंसी और आने वाली है, ठीक है। इस पूरे साल का वैकेंसी अभी रुका हुआ है तो वो देगा ही एसएससी, या फिर रेलवे एनटीपीसी का आप लोगों ने सभी ने फॉर्म भरा ही होगा, तो तैयारी में अब लग जाइए, क्योंकि दिसंबर में हो सकता है कि एनटीपीसी के भी एग्जामिनेशन लेने शुरू कर दिए जाएंगे। तो ये सारे अपडेट थे दोस्तों, छोटा सा इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो कैसा लगा यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे, और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों ग्रुप में, और अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करके हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, टेलीग्राम एजुकेशन के का ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे हर वीडियो के लिंक के साथ साथ पीडीएफ भी आपको शेयर किया जाता है। एसटीईटी का एग्जाम अब आपका जो भी जो छात्र हैं टीचर बनने के लिए सपना देख रहे हैं वो ऑनलाइन होगा अब, उसके लिए तो एक फैसला ले लिया गया है।
लेकिन अब इसका क्या होगा इस वैकेंसी को लेकर, जैसे जैसे अपडेट आएंगे मैं आपको देता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।